हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूँ आर के सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे Applied Physics 2 चैप्टर चल रहा था optics. तो दोस्तों आज के क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में, ठीक है। जितने भी इंस्ट्रूमेंट का नाम आपके सिलेबस में दिया गया है उन सभी को हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट को। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, तो आप लोग ये मुझे बताएंगे कि ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट बोले तो आप क्या समझते हैं। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट बोले तो आप लोग क्या समझते हैं। देखो दोस्तों, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट हम लोग वो सभी डिवाइस को कहते हैं, वो सभी डिवाइसेस को ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं जिसमें मिरर, ठीक है, जिसमें आईना, लेंस, then prism का इस्तेमाल करते हुए हमारा जो आँखों का जो विज़न का देखने की जो क्षमता है उसको एक्सटेंड किया जाता है, उसको बढ़ाया जाता है, उसी को हम लोग ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। जैसे कि हम लोग ग्लासेस लगाते हैं जिसका आँख ख़राब हो गया है, दूर का चीज़ या फिर नज़दीक का चीज़ ठीक से दिखाई नहीं देता, वो लोग क्या लगाते हैं, चश्मा लगाते हैं, ठीक है। तो चश्मा भी एक आपका ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के अंदर आता है, ठीक है। Then उसके बाद माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप, बाइनोकुलर्स, दूरबीन जिसे हम लोग कहते हैं, वो भी क्या दूर की चीज़ को नज़दीक पे दिखाता है। This all are the optical instrument. Camera क्या है, कैमरा भी आपका जो लेंस वहाँ पे इस्तेमाल होता है वो भी आपका ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट ही उसे हम लोग कहते हैं। तो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट क्या हो गया, समझ में आया। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट वो सभी डिवाइस है जहाँ पे लेंस, मिरर, प्रिज्म, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए ह्यूमन का जो आई का जो विजन रेंज होता है, range of vision of human eye is extended, उसको बढ़ाया जाता है, उसी डिवाइसेस को हम लोग ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। तो we can write optical instrument, instruments are the devices, devices, um, devices which makes, which makes use of, use of mirror, mirrors, lens and lens and prisms, prism and primarily used to extend, used to extend the vision of human eye, extend the vision, extend the range of vision, range of vision of human eye, ठीक है। ये छोटा सा एक एग्जाम्पल, छोटा सा एक डेफिनेशन हो गया ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का, आप लोग जो है लिख सकते हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट क्या है। Optical instrument are the devices which makes use of mirrors, lens and prisms and primarily used to extend the range of vision of human eyes. Okay, ठीक है। तो एग्जाम्पल में अगर देखेंगे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का, मैंने अभी अभी आप लोगों को एग्जाम्पल बताए हैं। एग्जाम्पल में हम लोग कैसे रखेंगे, माइक्रोस्कोप को रखेंगे, माइक्रोस्कोप, ओके, देन उसके बाद टेलीस्कोप को रखेंगे, टेलीस्कोप, टेलीस्कोप, देन उसके बाद बाइनोकुलर आ गया, बाइनोकुलर, ठीक है, camera. This are the example of optical instrument. Okay, ठीक है, this are the example of optical instrument. अभी एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का कुछ एसेंशियल फीचर है जो उसमें रहना ही चाहिए। ओके, अगर वो फीचर्स नहीं रहते हैं तो उसको हम लोग optical instrument, efficient optical instrument नहीं कह सकते। फर्स्ट थिंग, फर्स्ट थिंग, चलो इसको हम पहले मैं लिख लेता हूँ, essential, essential, essential features, essential features of an optical instrument, optical instrument, ठीक है, optical instrument, essential features of an optical instrument. अभी क्या है, first feature is high magnification, high magnification. अगर कोई ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट हाई मैग्निफिकेशन नहीं दे पाता है तो फिर उसको हम लोग एफिशिएंट ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं कहते, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के श्रेणी में उसको हम लोग लेते ही नहीं, ठीक है। उसका जो मैग्निफिकेशन पावर होगा वो हाई होना चाहिए, छोटे छोटे चीज़ को ज़्यादा बड़ा करने करके देखने की क्षमता उसमें होना चाहिए, ठीक है, ओके, तभी जाके उसको हम लोग ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट कहेंगे एंड उसका यूज़ करेंगे। ऐसा आप लोगों ने ऐसा दूरबीन ले लिए है जो कि आपको दस मीटर से ज़्यादा आपको ठीक तरह से दिखाई नहीं देता, तो उसका यूज़ ही क्या है बोलो, उसको हम लोग यूज़ करेंगे थोड़ी ना यूज़ करेंगे उसका। कैमरा, कैमरा एक हम लोगों ने डिजिटल कैमरा ले लिए है मान लेते हैं, लेकिन वो ज़्यादा दूर का जो पिक्चर्स है उसको ठीक तरह से क्लियरली वो आपका दिखा नहीं पाता है, क्लियरली उसका फ़ोटो खींच नहीं पाता है, देन उसका मतलब क्या है, उसको हम लोग ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, ओके। तो आप लोग जब मोबाइल लेते हैं तो डेफिनेटली आप लोग कैमरा का जो मेगापिक्सल है उसको दे, देखते हैं ना, ठीक है, उसको देखते हैं, उसका मेगापिक्सल अगर कम है तो मतलब उसका जो पावर है, मैग्निफिकेशन पावर है वो आपका कम है, उसका रेजोल्यूशन कम है, ठीक है ना। तो आप लोग उस कैमरा, उस मोबाइल को नहीं खरीदेंगे एंड आप लोग चाहेंगे कि मेरा जो मोबाइल का कैमरा है वो 32 मेगापिक्सल का हो, 64 का हो, ठीक है, ओके। तो हाई मैग्निफिकेशन हर, हर एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में होना चाहिए, ये एक एसेंशियल फीचर है, ठीक है। चलो अभी देखो दूसरा जो है high resolution, high resolution, हाई रेजोल्यूशन। ओके, अब ये रेजोल्यूशन क्या होता है? रेजोल्यूशन आप सभी लोग जानते हैं। रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन क्या होता है? देख, देखो आप ये जो वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, ये जो वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब में, तो इसका जो क्वालिटी है उसको चेंज करने की ऑप्शंस है, ठीक है, ऑप्शंस है। जैसे कि आप लोग टू फोर्टी में देख सकते हैं उसको, फोर ट्वेंटी में देख सकते हैं, सिक्स एट्टी में देख सकते हैं, सेवन ट्वेंटी में देख सकते हैं और बारह सौ अस्सी पिक्सल्स में देख सकते हैं। ये सब क्या है? ये सब आपका रेजोल्यूशन है, ठीक है, दिस आर द रेजोल्यूशंस. तो रेजोल्यूशन डिनोट करता है कि आपका इमेज का क्वालिटी क्या होगा। रेजोल्यूशन जितना ज़्यादा है इमेज का क्वालिटी उतना ज़्यादा है। मतलब क्या, देखो रेजोल्यूशन एक ऐसा मेजर है, ऐसा मेजर है, ऐसा एक क्वांटिटी है जिसके सहारे हम लोग क्या देखते हैं, क्या डिफाइन करते हैं कि किसी एक इमेज में अगर दो पॉइंट है, किसी एक इमेज में अगर दो ऐसे ऑब्जेक्ट रखा गया है, इसका फोटो हम लोगों ने खींचे हैं, तो इन दो ऑब्जेक्ट के बीच में छोटे-छोटे डिफरेंस को अगर हम लोग आइडेंटिफाई कर पाए तो उसका मतलब है यह आपका हाई रेजोल्यूशन का स्क्रीन है, ठीक है, ये आपका हाई रेजोल्यूशन का स्क्रीन है या फिर हाई रेजोल्यूशन का फोटो है, ठीक है। अभी दूसरा फोटो मैं ले रहा हूँ कि देखो ये दो ऑब्जेक्ट हैं, लेकिन इसमें उतना ज़्यादा क्लियरली आपको ये दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में डिफरेंस नहीं दिख रहा है, क्योंकि ये आपको धुंधला दिखेगा, थोड़ा सा धुंधला धुंधला दिख रहा है, तो आप लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे कि क्या क्या डिफरेंस है इन दोनों पॉइंट में। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे ये स्क्रीन था क्या आपका फोर के का, एंड ये था आपका फोर ट्वेंटी पिक्सल्स का, ठीक है, फोर ट्वेंटी पिक्सल्स का। तो यहाँ पे आप लोग इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाए, लेकिन ये फोर के में आप जब लोगों ने देखा तो इन दोनों के बीच में क्या क्या डिफरेंस है, छोटे छोटे डिफरेंस को जो है आप लोगों ने क्या कर लिए हैं, आइडेंटिफाई कर लिए हैं। तो इसका रेजोल्यूशन ज़्यादा है, फोर के का रेजोल्यूशन लगभग चार हज़ार के ऊपर होता है एंड फोर ट्वेंटी मतलब चार सौ बीस ही रहता ही है, ठीक है, ओके, ठीक है। तो हाई रेजोल्यूशन का मतलब है, रेजोल्यूशन का मतलब है, resolution is the power, power को कह सकते हैं जिससे कि हम लोग इज़ द फीचर जिसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं कि किसी एक इमेज में दो पॉइंट के बीच में जो छोटे छोटे डिफरेंस है उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एंड मैग्नीफिकेशन क्या है कि छोटे चीज़ को बड़ा करने का जो कैपेसिटी है, जो क्षमता है, उसी को हम लोग कहते हैं मैग्नीफिकेशन। तो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में ये दोनों चीज़ जो है होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि आप अभी अगर बात करें माइक्रोस्कोप की, कंपाउंड जो माइक्रोस्कोप होते हैं, जो हैवी माइक्रोस्कोप होते हैं, ओके, उसमें मैग्नीफिकेशन पावर बहुत ज़्यादा रहता है, उसमें मैग्नीफिकेशन पावर जो है बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। हम लोग किसी एक पॉइंट को एक सौ गुना कर सकते हैं, पाँच सौ गुना कर सकते हैं, ठीक है, और भी ज़्यादा बड़ा कर सकते हैं। एंड इतना बड़ा करेंगे एंड उसका जो क्वालिटी होगा वो भी नहीं बिगड़ेगा, हम लोग उसको पूरा जूम कर देंगे लेकिन उसका क्वालिटी जो है नहीं बिगड़ेगा। एक छोटा सा वायरस का जो सेल है, मान लेते हैं ये दिस इज़ द सेल, ठीक है, इसको खाली आ, हम लोग अपने आंखों से जो है नहीं देख सकते, लेकिन अगर माइक्रोस्कोप के साथ देखेंगे तो इसको हम लोगों ने मान लिए हैं हंड्रेड गुना जो है कर लिए हैं। हंड्रेड गुना से थोड़ा अच्छा नहीं दिख रहा है तो हम लोगों ने इसको फाइव हंड्रेड टाइम्स कर लिए हैं, फाइव हंड्रेड एक्स जूम कर लिए हैं, ठीक है। तो इसके अंदर जितने भी छोटे छोटे पार्ट्स होगा, ठीक है, उसको अगर हम लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं तो उसका रेजोल्यूशन जो है ख़राब है, ठीक है, उसका रेजोल्यूशन जो है ख़राब है। एंड अगर उसका, उस माइक्रोस्कोप का अगर रेजोल्यूशन अच्छा होता तो फिर ये सभी पॉइंट्स के बीच को हम लोग पॉइंट के बीच में जो डिफरेंस है वो देख पाते, एंड उन स-, उन सभी पॉइंट के, अ, भीतर क्या है वो भी हम लोग देख पाते अगर हमारे पास हाई रेजोल्यूशन का माइक्रोस्कोप होता तो। So this are the essential features, ये दोनों फीचर्स डेफिनेटली होना ही चाहिए, तब जाके हम लोग उस इंस्ट्रूमेंट को एफिशिएंट इंस्ट्रूमेंट कह सकते हैं, एफिशिएंट ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट कह सकते हैं, ठीक है। एंड इन दोनों, <clears throat> इन दोनों फीचर के अलावा <clears throat> या फिर ये दोनों फीचर अगर नहीं रहेगा अच्छे से तो फिर उस इंस्ट्रूमेंट को हम लोग ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, वो बेकार का इंस्ट्रूमेंट होगा, ठीक है। चलो अभी हम लोग चले जाते हैं, आज हम लोग बात करेंगे सिंपल माइक्रोस्कोप के बारे में। अगर टाइम रहेगा तो फिर हम लोग कंपाउंड माइक्रोस्कोप के, को भी डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन I think उतना टाइम नहीं रहेगा हमारे पास, तो आज हम लोग सिर्फ सिंपल माइक्रोस्कोप को ही डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। चलो तो अभी बढ़ते हैं आगे, पहले इरेज करने दो मुझे। चलो तो यहाँ पे हेडिंग लगाता हूँ simple microscope, simple microscope, okay, simple microscope, simple microscope, simple microscope. देखो सिंपल माइक्रोस्कोप क्या है दोस्तों, सबसे पहले तो हम लोग माइक्रोस्कोप को डिनोट कर लेते हैं। माइक्रोस्कोप क्या है, माइक्रोस्कोप क्या है आपका, a simple microscope is an optical instrument. एक माइक्रोस्कोप जो होता है वो एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जहाँ पे हम लोग छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स को बड़ा करके देखते हैं, मैग्नीफाई करके देखते हैं। तो हम लोग यहाँ पे, अ, microscope is a device, microscope is a device, uh, which is, which is used, uh, which is used to see the ob-, see, see the small objects, small objects as magnified one, ठीक है, as magnified one। तो इसको हम लोग छोटे-छोटे, इसके सारे छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स को जो है मैग्नीफाई करके बड़ा करके देखते हैं, ठीक है। This is the microscope, okay. And एक सिंपल माइक्रोस्कोप पे in a, in a simple microscope, simple microscope Simple microscope a convex lens of small focal length is used, is used, ठीक है। तो एक सिंपल माइक्रोस्कोप में एक ही कन्वेक्स लेंस को जो है यूज़ किया जाता है जिसका फोकल लेंथ आपका छोटा रहेगा, ठीक है। ओके, एंड वर्किंग प्रिंसिपल क्या है सिंपल माइक्रोस्कोप का, चलो यहाँ पे वर्किंग प्रिंसिपल भी लिख लेता हूँ। वर्किंग प्रिंसिपल, ठीक है, वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, the object, the object is placed between, between the focus and optical, optical center of the lens, lens. Hence, hence the image formed is magnified, magnified and virtual, ठीक है। तो वर्किंग प्रिंसिपल क्या है सिंपल माइक्रोस्कोप का, कि यहाँ पे हम लोग लेंस के जो ऑप्टिकल सेंटर है एंड जो फोकस है उसके बीच में हम लोग ऑब्जेक्ट को रखते हैं एंड एज ए रिजल्ट क्या मिलता है हमें, एक मैग्नीफाइड इमेज मिलता है एंड वर्चुअल इमेज मिलता है। ओके, तो मैंने आप लोगों को कराया था image formation, image formation lens के द्वारा जो इमेज फॉर्मेशन होता है, वहाँ पे हम लोगों ने कन्वेक्स लेंस का एक, कन्वेक्स लेंस का एक केस देखा था जहाँ पे वर्चुअल इमेज फॉर्म हो रहा था। क्या हो रहा था वहाँ पे, ओके, वहाँ पे ऐसे हमारा लेंस है, this is the principal axis, principal axis P A, इसको मान लेते हैं P A principal axis, and ये अगर फोकस है, ये अगर ऑप्टिकल सेंटर है, तो इसके बीच में अगर हम लोग रखेंगे ऑब्जेक्ट को तो यहाँ से कौन सा कौन सा रे पास होगा, एक रे जो ऐसा पास होगा एंड ये दूसरे फोकस के होते हुए निकलेगा, ठीक है, ऐसे दूसरे फोकस से होते हुए निकलेगा एंड एक light जो है वो ऐसे ऑप्टिकल सेंटर होते हुए निकलेगा एंड ये दोनों इधर जाके मिलेगा नहीं, तो इसको हम लोग पीछे ऐसे एक्सटेंड करके जो है पीछे हम लोग इसको मिलाएंगे। ओके, एंड ये हो रहा हमारा इमेज। देखो ऑब्जेक्ट कितना था एंड इमेज कितना हुआ हमारा, मैग्नीफाइड इमेज हुआ। ओके, यही प्रिंसिपल जो है यूज़ किया जाता है सिंपल माइक्रोस्कोप में, ठीक है। चलो, तो हमें उतना ज़्यादा तो डीप में जाना नहीं है, उतना ज़्यादा डीप में जाना नहीं है, सिर्फ हमें क्या है कि दो कंडीशंस देखना है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स के। सभी इंस्ट्रूमेंट्स जो हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, उन सभी का दो जो कंडीशंस है वो देखने, देखना होगा। फर्स्ट कंडीशन जो है angular magnification and magnification at normal adjustment, ठीक है। नॉर्मल एडजस्टमेंट पे उसका मैग्नीफिकेशन पावर जो है देखना है एंड, एंड आपका एंगुलर मैग्निफिकेशन पावर जो है देखना है। चलो वो दोनों चीज़ क्या होता है अभी हम लोग समझने वाले हैं। वर्किंग प्रिंसिपल आप लोगों ने लिख लिए हैं सिंपल माइक्रोस्कोप का, तो इसको इरेज कर देता हूँ एंड आगे बढ़ते हैं हम लोग कि कैसे काम करता है एंड उसका मैग्नीफाइंग पावर कैसा होता है, ठीक है। चलो तो अभी मैं सबसे पहले तो डायग्राम को बना लेता हूँ। इधर डायग्राम, रे डायग्राम जो होता है, suppose this is our lens, convex lens, ठीक है, ओके। एंड ये है इसका प्रिंसिपल एक्सिस एंड ये है optical centre, this is the focus, तो इधर भी एक फोकस रहेगा, okay, and this is the centre of curvature of the lens, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम लोग क्या रखेंगे, चलो यहाँ पे मैं ब्लू मार्क कर लेता हूँ। हम्म, तो वर्किंग प्रिंसिपल में क्या कहा गया है कि फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ऑब्जेक्ट को रखा जाएगा। तो मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट को रखा, दिस इज आवर ऑब्जेक्ट, ठीक है, दिखाई दे रहा है ऑब्जेक्ट, ओके। तो ऑब्जेक्ट से रे कैसे जाएगा, यहाँ पे रे डायग्राम कैसा होगा, एक तो आपका parallel to the principal axis जाएगा जो रिफ्रैक्टेड होने के बाद फोकस से होते हुए निकलेगा। अच्छा फोकस तो यहाँ पे देते हैं फोकस, ओके, ये निकल गया है, ऐसा ऐसा निकल गया। एंड दूसरा जो जाएगा वो आपका ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए जाएगा एंड ये ऐसा गया। तो देखिए आप इधर ये जो दोनों रे है, इधर जितना जाएगा उतना वो डाइवर्जेंट हो जाएगा, वो दूर दूर जाएगा, ठीक है। तो इधर तो वो मिल नहीं सकता, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको पीछे में एक्सटेंड एक्सटेंड करेंगे तो कुछ इस तरह से हमें देखने को मिलेगा, ऐसे एक्सटेंड हो रहा है। अच्छा ये टेढ़ा हो गया क्या, <coughs> सॉरी। तो देखो यहाँ पे हमारा जो है इमेज फॉर्म हो रहा है, ओके। तो आप <coughs> तो आप लोग जो है देख सकते हैं कि ऑब्जेक्ट हमारा छोटा था, इमेज हमारा ज़्यादा फॉर्म हुआ है, ज़्यादा साइज का, ठीक है। तो ये मैग्नीफाइड इमेज हो गया, रुको ज़रा सा, अच्छा ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे हमारे पास मैग्नीफाई जो मैग्नीफिकेशन पावर है वो निकालने के लिए बोला गया है। तो हम लोग पहले बात करेंगे एंगुलर मैग्नीफिकेशन। एंगुलर मैग्नीफिकेशन, अब एंगुलर मैग्नीफिकेशन कौन से केस में यूज़ किया जाता है, फॉर द केस जब जो ये जो इमेज फॉर्म हो रहा है वो आपका डिस्टिंक्ट विजन में हो रहा है, मतलब यहाँ से थोड़ी दूर हो रहा है इमेज, जो इमेज फॉर्म हो रहा है वो ऑब्जेक्ट से थोड़ी दूर ऑब्जेक्ट फॉर्म इमेज फॉर्म हो रहा है, ठीक है, ओके।
And normal adjust, normal adjustment क्या है कि इमेज जो फॉर्म होगा वो इन्फिनिटी में होगा, ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये कौन सा एडजस्टमेंट है, है दोस्तों, एंगुलर एडजस्टमेंट, ठीक है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट इमेज जो है, ऑब्जेक्ट का जो इमेज है वो किसी एक रेंज में ही फॉर्म हो रहा है, लेंस के किसी एक डिस्टेंस, डिस्टिंक्ट विजन में जो है फॉर्म हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे when image is formed in distinct vision, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग एंगुलर मैग्निफिकेशन निकालते हैं। एंगुलर मैग्निफिकेशन निकालने के लिए फॉर्मूला है, लेकिन हमारे पास सिंपली एक मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिए हैं। मैग्निफिकेशन का formula M is equal to जानते हैं क्या, एस डैश बाई एच, ये हम लोग जानते हैं। ये हम लोगों ने नेक्स्ट क्लास में, प्रीवियस क्लास में सीखा था कि ये होता है आपका इमेज डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस, ठीक है, एंड ये होता है आपका ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, ठीक है। तो इन that case आप लोग देखिए ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है वो हम लोग यू ले रहे हैं एंड इमेज का जो डिस्टेंस है वो डी ले रहे हैं, ठीक है, ओके, ठीक है। एंड, एंड साइन कन्वेंशन क्या होगा, इसका माइनस होगा, इसका भी माइनस होगा, क्योंकि रे उधर जा रहा था एंड इमेज जो है इधर फॉर्म हो रहा है, ऑब्जेक्ट जो है इधर है, हम लोग ऑपोजिट दिशा में काउंट कर रहे हैं तो फिर वो माइनस होगा, ओके। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, magnification power is equal to minus D, ये है image distance and this is U, तो हमारे पास क्या आ गया, डी बाई यू आ गया, ओके। मैग्निफिकेशन क्या आ गया, मैग्निफिकेशन हमारा डी बाई यू आ गया। अभी इसको अगर हम लोग एफ एंड डी के टर्म पे, फोकल लेंथ के टर्म पे इसको लिखेंगे तो क्या होगा, we know, we know that minus one by U plus one by V is equal to one by F. ये वाला बात तो आप जानते हैं, ये वाला फॉर्मूला लेंस का फॉर्मूला है। तो यहाँ पे यू क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहाँ पे क्या था, माइनस यू, ठीक है, प्लस एंड इमेज का डिस्टेंस वो भी माइनस डी था एंड इधर एफ हो गया, ठीक है। तो आपको इसको अगर सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा U minus one by D is equal to one by F, ठीक है। अब इस पूरा इक्वेशन को आप, आ, डी से मल्टीप्लाई कर दो, okay, multiplying by D, multiplying, multiplying by D, तो हमें क्या मिलेगा, multiplying by D, D by U मिलेगा, माइनस डी बाई डी मिलेगा, माइनस डी बाई एफ मिलेगा। इसको अगर पूरा डी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास फिर से क्या मिलेगा, D and minus one is equal to D by F. तो इस वन को इधर ले जाइए, D by U is equal to one plus D by F, ठीक है। एंड ये डी बाई यू क्या है दोस्तों, मैग्निफिकेशन पावर। चलो यहाँ पे ही लिख देता हूँ मैग्निफिकेशन पावर, ओके।
तो this is the formula. Okay, अगर आपको सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए एंगुलर मैग्निफिकेशन पूछा जाए तो आप इधर ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, इधर ये वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं। आप, आपको देखना है कि कौन सा कंडीशन क्या क्या चीज़ दिया गया है। अगर आपको image distance and object distance दोनों ही दिया गया है तो आप डायरेक्ट इसे निकाल सकते हैं। अगर आपको फोकल लेंथ दिया गया है एंड, uh, इमेज डिस्टेंस दिया गया है तो आप ये वाला निकाल, ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो जब हम लोग प्रैक्टिस करेंगे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम तब हम लोग इन चीज़ों को ठीक तरह से समझ पाएंगे, ठीक है। ओके, अदरवाइज़ आप लोग एक काम कर सकते हैं कि अगर आपके पास किताब है फिजिक्स का, कोई भी किताब है, ठीक है, तो वहाँ से आप लोग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को जो है स्टार्ट कर सकते हैं, सॉल्व करना स्टार्ट कर सकते हैं। ओके, तो आप ही एडवांटेज में रहेंगे, आपका ही फ़ायदा रहेगा। ओके, चलो तो अब हम लोग दूसरा कंडीशन देख लेते हैं, नॉर्मल एडजस्टमेंट। नॉर्मल एडजस्टमेंट में क्या होता है उसको हम लोग देख लेते हैं। नॉर्मल एडजस्टमेंट इसको हम लोग अभी इरेज कर देंगे। तो नॉर्मल एडजस्टमेंट में क्या होता है दोस्तों, नॉर्मल एडजस्टमेंट हम लोग किसे कहते हैं, जब इमेज जो है वो आपका इन्फिनिटी में फॉर्म होता है। चलो ये हमारा हो गया, ऐसे ये चला जाएगा, एंड इमेज जो फॉर्म होगा वो इन्फिनिटी में होगा। इमेज जो फॉर्म होगा वो कहाँ पे होगा, इन्फिनिटी में होगा। तो इसको हम लोग नॉर्मल एडजस्टमेंट कहते हैं, ठीक है, नॉर्मल एडजस्टमेंट। एंड इधर डी जो होगा वो आपका इन्फिनिटी होगा, इमेज का डिस्टेंस जो होगा वो इन्फिनिटी होगा। तो this is called normal adjustment, ठीक है, नॉर्मल एडजस्टमेंट। तो आपको पूछा जा सकता है कि सिंपल माइक्रोस्कोप के नॉर्मल एडजस्टमेंट में इमेज कहाँ पे फॉर्म होता है, इन्फिनिटी में, एंड उसका जो, उसका जो मैग्नीफाइंग पावर होता है वो क्या होता है, वो आपको निकालना होगा, ठीक है। देखो हम लोग जानते हैं magnification power is equal to, अच्छा इसको लिख देता हूँ, magnification at normal adjustment, normal adjustment, magnification at normal adjustment, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन पावर फॉर्मूला वही है आपका H dash by H, okay, H dash by H. तो यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग जानते हैं, we know we have, sorry we have u is equal to minus u, ये तो हम लोग जानते हैं क्या है, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस माइनस यू है, okay, and v is equal to infinity, ठीक है, v is equal to infinity. तो हम लोग अगर यहाँ पे, अ, ऐसे फॉर्मूला लगाएंगे, किसका फॉर्मूला बोलो, is equal to आपका वन बाई एफ। इसका फॉर्मूला लगाएंगे, बोलो इसका फॉर्मूला। यहाँ पे हम लोग अगर लेंस का फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे तो u के बदले में हम लोग क्या लगाएंगे, माइनस you and v के जगह पे इन्फिनिटी लगाएंगे तो वन बाई इन्फिनिटी ये हो जाता है जीरो एंड ये हो जाएगा आपका u and ये, ये तो जीरो हो जाएगा पूरा एंड इधर रहेगा वन बाई एफ। लेकिन हमें निकालना है क्या, हमें निकालना है मैग्नीफाइंग पावर। तो यहाँ पे magnifying power d by U होता है, ठीक है, image distance by object distance. Okay, तो यहाँ पे हमें क्या मल्टीप्लाई करना होगा, डी मल्टीप्लाई करना होगा। Multiply, multiplying by d, by d we get क्या मिलेगा हमें, d by u is equal to d by f. This is the magnification of simple microscope at normal adjustment, ठीक है, that is the magnification of simple microscope at normal adjustment. अब इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, बस ये सारी चीज़ें जो है याद रखना है। चलो अभी हम लोग कुछ यूज़ देख लेते हैं सिंपल माइक्रोस्कोप का। सिंपल माइक्रोस्कोप के बारे में इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं जानना है, ठीक है, ज़्यादा डीप में आपको जाना नहीं है, ज़्यादा डीप में सवाल भी नहीं पूछा जाएगा, जित-, जितना ज़रूरत है मैं उतना ही करा रहा हूँ। ओके, एक दो चीज़ को छोड़ के, एक दो चीज़ को मैं थोड़ा सा डीप में ले जाता हूँ, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन इतना हल्का नहीं कराता हूँ कि वो आपका एग्ज़ाम में ना फंसे, ठीक है। चलो तो अब हम लोग देख लेंगे use of simple microscope, uses of simple microscope या फिर application of simple microscope. Uses of simple microscope, uses of simple microscope. तो फर्स्ट यूज, फर्स्ट यूज में हम लोग देखेंगे कि जो वॉच मेकर होते हैं, जो घड़ी ठीक करते हैं, ठीक है, घड़ी का जो मेकर होते हैं, जो ज्वेलर, अ, जो गहना बनाते हैं, ठीक है, ऑर्नामेंट्स एंड और भी कुछ एक्सपेरिमेंट के लिए हम लोग मैग्नीफाइंग ग्लास का जो है यूज़ करते हैं। Okay, uh, magnifying glass is used, used by, uh, watchmakers, watchmakers, archaeologist, archaeologist and, uh, and और क्या होगा, uh, in scientific experiment, in scientific, scientific, in scientific purposes, purposes in jewellery shop, jewellery shop, shops, okay, ठीक है। दूसरा यूज़ अगर लिखेंगे तो यूज़ तो बहुत सारे हैं। Use to, use to magnify printed, printed letters on books, books, newspapers, ठीक है। तो ये दूसरा यूज़ हो गया। तो इस तरह के बहुत सारे यूज़ है, और भी एक लिखा देता हूँ, magnifying glass is used, is used in various, in various instruments, instrument to read, to read the scales, to read the scales, scales. Suppose, uh, आपका एक होगा वर्नियर स्केल, वर्नियर स्केल्स। तो कुछ इंस्ट्रूमेंट में जो है वर्नियर स्केल दिया जाता है, उसको वो बहुत ही छोटा स्केल होता है, ठीक है, इसीलिए हम लोग उसको अपने आंखों से जो है ठीक तरह से रीड नहीं कर पाते, कभी-कभी मिस्टेक हो जाता है। तो फिर उसको ठीक तरह से देखने के लिए हम लोग वहाँ पे मैग्नीफाइंग ग्लास को सेट करके रखते हैं वर्नियर स्केल को, जस्ट वर्नियर स्केल को रीड करने के लिए। जैसे सर्विंग का एक इंस्ट्रूमेंट होता है थियोडोलाइट, ठीक है, थियोडोलाइट, तो उसमें वर्नियर स्केल होता है, उसको रीडिंग करने के लिए छोटे-छोटे दो जो है मैग्नीफाइंग ग्लास लगा रहता है वर्नियर स्केल के ऊपर, ताकि हम लोग वर्नियर स्केल का जो रीडिंग है वो अच्छी तरह से पढ़ पाएँ। ओके, इस तरह के बहुत सारे और भी यूजेस है मैग्नीफाइंग ग्लासेस के। मैग्नीफाइंग ग्लास बोले तो आपका सिंपल माइक्रोस्कोप, ठीक है दोस्तों। चलो तो क्लास को जो है मैं यही पे एंड कर रहा हूँ, एंड, uh, नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंपाउंड माइक्रोस्कोप को डिस्कस करेंगे। देन उसके बाद हम लोग टेलीस्कोप एंड, uh, जो है प्रोजेक्शन सिस्टम, ठीक है, इन सब चीज़ों को जो है डिस्कस करने वाले हैं। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना पढ़ाई बराबर करते रहना एंड अपना स्टडी, अपना जो तबीयत है उसको भी ख्याल रखना। ओके, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.